श्रवन कुमार बहुत ही सरल स्वभाव का व्यक्ति था। माता-पिता के लिए उसके मन में बहुत प्रेम और श्रद्धा थी। वो दिन रात अपने माता-पिता की सेवा करता था। अपने माता-पिता का बच्चों की तरह लालन पालन करता था। उसके माता-पिता भी स्वय को गौरवशाली महसूस करते थे और अपने पुत्र को दिन रात दुआएं देते थे। अपना जीवन बिताता। जब ये बात श्रवन ने सुनी तो उसने माता पिता से कहा कि मैं कुछ भी अलग नहीं कर रहा हूं। यह मेरा कर्तव्य है। जब मैं छोटा था तब आपने मुझे इससे भी ज्यादा अच्छा जीवन दिया और अब मुझे यह सौभाग्य प्राप हुआ है कि मैं आपकी सेवा करू। आप दोनों जो भी इच्छा रखते हैं मुझे से कहे। मैं उसे अवश्य पूरा करूंगा। तब शान्तुनु और उसकी पतनी कहते हैं पुत्र श्रवन। हम दोनों की आयू बहुत हो चुकी हैं। अब जीवन का कोई भरोसा नहीं किसी भी समय हमारी मृत्यू हो सकती हैं। ऐसे में हमारी केवल एक इच्छा हैं। हम तीर्थ यात्रा करना चाहते हैं। क्या तुम हमारी यह इच्छा पूरी कर सकते हो। श्रवन कुमार अपने माता-पिता के चर्णों को पकड़ कर अत्यंत प्रसंद्धा के साथ कहता हाँ पिताश्री यह तो मेरे लिए परम सौभाग्य की बात होगी कि मैं आप दोनों की इच्छा पूरी कर सकू। श्रवन अपने माता-पिता को तीर्थ करवाने हेतु एक कावड तयार करता हैं। जिसमें एक तरफ शान्तुनु एवं दूसरी तरफ उनकी पत्नी बैठती हैं और कावड लेकर श्रवन तीर्थ यात्रा पर निकल जाता है। उसके हृदय में माता-पिता के प्रती इतना स्नेह था कि उसे उस कावड का जराभी वजन महसूस नहीं होता था। अपने पुत्र के इस कार्य से माता-पिता का मन प्रसन्नता से भर उठता हैं और वे श्रवन से कहते हैं कि उन्हें प्यास लगी हैं। श्रवन कावर को जमीन पे रखकर, हाथ में पत्तों का पात्र बना कर सर्यू नदी से जल लेने जाता हैं। उसी समय उस वन में अयोध्या के राजा दशरत शिकार पर निकले थे और उस घने वन में वह हिरन को शिकार बनाने के लिए उसके पीछा कर रहे थे। तब ही उन्हें घने जंगल में जाडियों के पार सर्यू नदी से पानी के हल चल की आवाज आती हैं। उस हलचल को हिरन के पानी पिने की आवाज समझ कर महाराज दशरत शिकार के उद्देश से तीर चला देते हैं और वह तीर से श्रवन कुमार के सीने में लग जाता है। अहसास होता है। पिता के पास पहुचते हैं और उन्हें पानी पिलाते हैं। माता पिता आश्चर्य से पूचते हैं उनका पुत्र कहा है। वे भले ही नेतरहीन हो पर वे दोनों अपने पुत्र को आहट से ही समझ लेते थे। माता पिता के प्रशनों को सुन महाराज दशरत उनके चर्नों में गिर जाते हैं और बीती घटना को विस्तार से बताते हैं। पुत्र की मृत्यूं की खबर सुनकर माता पिता रोने लगते हैं और दशरत से उन्हें अपने पुत्र के पास ले जाने को कहते हैं। महाराज दशरत कावड उठाकर दोनों माता पिता को श्रवन के शरीर के पास ले जाते हैं। माता पिता बहुत जोर जोर से विलाप करने लगते हैं उनके विलाप को देख महाराज दशरत को अत्यंत गलानी का आभास होता है और वे अपनी गलती के लिए माफी मांगते हैं लेकिन दुखी पिता शान्तुनु महाराज दशरत को श्राप देते हैं कि जिस तरह मैं शान्तुनु पुत्र वियोग में मरूंगा, उसी प्रकार तुम भी पुत्र वियोग में मरोगे। इतना कहकर दोनों माता, पिता अपने शरीर को त्याग मृत्यु को प्राप्थ हो जाते हैं। महाराज दशरत शराप मिलने से अत्यंत व्याकुल हो जाते हैं और कई वर्षों बाद जब उनके पुत्र राम का राज्य अभिशेक होना था, तब माता कैकई के वचन के कारण राम, सीता और लक्षमन को 14 वर्षों का वनवास स्विकार करना पड़ता हैं और इस तरह के वियोग में अपना शरीर त्याग देते हैं